नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Digital Tyari में। मैं सौरभ भारती आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों बात करेंगे हम आज भारत की जलवायु की। bharat ka bhugol कर रहे थे, उसमें भौतिक विभाजन हमने कंप्लीट किया, हमने भारत का अपवाह तंत्र कंप्लीट किया। आज हम थोड़ा भारत की जलवायु के बारे में चर्चा कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहले तो आप इन शब्दों पर ध्यान दीजिए। जैसे मैं एक शब्द लिख रहा हूं यहाँ पर मौसम, और एक शब्द लिख रहा हूं जलवायु। देखिए दोनों में थोड़ा फर्क है, मौसम और जलवायु। किसी स्थान की स्थान की वायुदाब और तापमान की दशाएं उस स्थान का क्या कहलाते हैं? मौसम कहलाते हैं। किसी स्थान का वायुदाब और तापमान की दशाएं उस स्थान का क्या कहलाते हैं? मौसम कहलाते हैं। ये वायुदाब और तापमान की जगह पे आप वायुमंडलीय दशाएं भी लिख सकते हैं। आप क्या लिख सकते हैं? वायुमंडलीय दशा। बात समझ रहे हैं? किसी स्थान की वायुमंडलीय दशाएं बोल दीजिए, वायुदाब या तापमान की दशाएं बोल दीजिए, वो उस स्थान का मौसम कहलाते हैं। एक्चुअली क्या होता है, जैसे वायुदाब है, वायुमंडल आपके ऊपर जो दाब लगाता है उसे अपन क्या बोलते हैं? वायुदाब बोलते हैं। वायुदाब और तापमान का व्युत्क्रम यानी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का संबंध है। वायुदाब और तापमान का व्युत्क्रम यानी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, यानी कि एक बढ़ेगा तो दूसरा घटेगा और एक घटेगा तो दूसरा बढ़ेगा। बात समझ रहे हैं? तो आप देखें तो हमारा पृथ्वी पर जो तापमान है उसका स्रोत है सूर्य। तापमान का स्रोत क्या है? सूर्य। तापमान मतलब गर्मी के कारण जो डिग्री ऑफ हॉटनेस या कोल्डनेस, गर्म या ठंडेपन का जो स्तर है उसे अपन तापमान बोलते हैं। और ये गर्मी है या ठंडा है ये किसके कारण हो पा रहा है? सूर्य के कारण। सूर्य जब पूरा आपके ऊपर सीधी किरणें डाल रहा है पृथ्वी के जिस स्थान पर, वहां गर्मी होगी। जहां पर सूर्य का प्रकाश ढंग से नहीं पहुंच रहा है, किरणें तिरछी पहुंच रही है, तो वहां पर ठंड होगी। बात समझ रहे हैं? तो तापमान लगातार सूर्य की स्थिति पर निर्भर करता है। तो तापमान आप देखें तो हर घंटे में बदल रहा है, हर घंटे पृथ्वी की स्थिति सूर्य के सामने बदलती रहती है। पृथ्वी सूर्य के सामने एक अंडाकार पथ में भी चक्कर काट रही है, पृथ्वी इस तरह से भी सूर्य के चारों तरफ चक्कर काट रही है। बात समझ रहे हैं? और पृथ्वी अपने अक्ष पर भी घूम रही है, पृथ्वी अपनी एक्सिस पर भी रोटेट कर रही है, दोनों ही बातें, ठीक है। तो इन दोनों ही बातों में क्या है, सूर्य का तापमान जो है वो पृथ्वी पर लगातार बदल रहा है। ऐसी स्थिति में ताप बदलेगा तो सीधी सीधी बात है वायु दाब भी बदलेगा, है ना। जैसे आपका तापमान बहुत ज्यादा है, तापमान कैसा है? ज्यादा है, या आप कह सकते हैं गर्मी है, ताप ज्यादा है तो व्युत्क्रम क्या कम होगा, यानी कि वायु दाब कैसा होगा? कम होगा। इसको मैं लो प्रेशर लिखूंगा, इसको मैं क्या लिखूंगा? लो प्रेशर। निम्न वायु दाब को मैं क्या लिखूंगा? लो प्रेशर। और अगर आपका तापमान घट रहा है यानी कि ठंड हो रही है तो वायु दाब कैसा होगा?
वायु दाब बढ़ेगा यानी कि हाई प्रेशर। बात समझ रहे हैं? तो बार बार अगर हाई प्रेशर और लो प्रेशर हो रहा है तो इसका मतलब है कि आपकी ये वायुमंडल की दशाएं लगातार बदल रही है। इसका मतलब यह है कि आप जिस स्थान पर भी हैं वहां का मौसम भी लगातार बदल रहा है। तो मौसम स्थायी नहीं है। मौसम कैसा है? अस्थायी है। मौसम दिन में कई बार बदल सकता है। बात समझ रहे हैं? इवन सुबह, दिन और रात का ही आप टाइम ले लीजिए तो अलग अलग मौसम होगा। सुबह जो है थोड़ी हल्की ठंड होगी, है ना, हल्की थोड़ी ठंड सी होगी। दिन होते होते गर्मी बढ़ने लगेगी, शाम को फिर जब सूर्यास्त हो जाएगा फिर से थोड़ी थोड़ी हल्की हल्की ठंड बढ़ने लगेगी, रात में और ज़्यादा ठंड होगी। तो कहने का मतलब है लगातार जैसे जैसे वायुमंडल की दशाएं बदलती हैं मौसम भी बदलता है। मौसम किसी भी स्थान की अस्थायी दशा है। तो फिर जलवायु क्या है? जलवायु क्या है? देखिए, जब भी मैं शब्द लेता हूं जलवायु, तो या तो आप ऐसा बोले किसी स्थान की स्थायी मौसमी दशा, स्थायी मौसमी दशाएं, या फिर आप बोलिए किसी स्थान की वार्षिक मौसमी दशाएं, दोनों बोल सकते। किसी स्थान की स्थायी मौसमी दशाएं या किसी स्थान की वार्षिक मौसमी दशाएं, वो क्या कहलाती हैं? वो उस स्थान की जलवायु कहलाती है। बात समझ रहे हैं? क्या होता है किसी भी स्थान के मौसम का, मौसम हो गया, उसमें वायुदाब, ताप, ताप पर लिखना है, हाँ, ताप और आर्द्रता, आर्द्रता भी कह सकते हैं आप, वर्षा भी कह सकते हैं। इन सब चीजों का साल भर तक आप अध्ययन कीजिए, वार्षिक अध्ययन कीजिए, और उसके बाद औसत रूप से एवरेज फॉर्म में उस स्थान का जैसा वहां का मौसम रहता है औसतन पूरे साल भर, वो क्या होगा, उस स्थान की जलवायु कहलाएगा। जैसे हो सकता है साल भर गर्मी बनी रहे, हो सकता है साल में गर्मी भी हो परंतु ठंड का मौसम भी आए, हो सकता है साल भर सर्दी ही पड़ती हो, हो सकता है साल में सर्दी का मौसम तो है परंतु गर्मियां भी आती हो। तो इस हिसाब से आप कह सकते हैं उस स्थान की जलवायु उष्ण है, उपोष्ण है, शीत है या शीतोष्ण। बात समझ रहे हैं? अब देखिए अपन बात करते हैं किसी भी स्थान की जो जलवायु है वो किन किन कारकों पर निर्भर करती है। जलवायु किन किन कारकों पर निर्भर करती है, जलवायु की निर्भरता किस किस पर है। देखिए सबसे पहला आता है अक्षांश और देशांतर। किसी भी स्थान की अक्षांशीय और देशांतरीय स्थिति क्या है। जैसे देखिए क्या होता है, मैंने अभी आपको एक चित्र बना के बताया था इस तरीके से।
देखिए क्या होता है, जो स्थान सूर्य के बिल्कुल सामने है, जो गोलार्ध सूर्य के बिल्कुल सामने है, वहां पर तो पड़ती है गर्मी। जैसे अभी आप देखें, ये आपका उत्तरी गोलार्ध है, ये आपका दक्षिणी गोलार्ध है, ये आपका उत्तरी गोलार्ध है, ये आपका दक्षिणी गोलार्ध। इस वाली स्थिति को देखिए तो सूर्य के बिल्कुल सामने है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर सूर्य के बिल्कुल सामने है, तो ऑब्वियस सी बात है कि इसके ऊपर सूर्य की किरणें सीधी पड़ेंगी, यानी कि यहाँ पर अभी गर्मी होगी। जबकि ये भाग सूर्य के पीछे चला गया है, अभी सूर्य की किरणें यहाँ सीधी नहीं पड़ रही है, तो यहाँ पर क्या होगा, ठंड का मौसम होगा। पर ये स्थिति बदलेगी क्योंकि पृथ्वी लगातार सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगा रही है, गति से घूम रही है। मान लीजिए पृथ्वी यहाँ पर पहुंच गई। अब देखिए आप, जो दक्षिणी गोलार्ध है अब वो सूर्य के बिल्कुल सामने है, इसका मतलब है कि अब दक्षिणी गोलार्ध पर गर्मी पड़ेगी, परंतु उत्तरी गोलार्ध जो कि पीछे की तरफ चला गया है वहां पर ठंड रहेगी। तो उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध में ये लगातार बदलाव आते जाते हैं। परंतु क्या होता है, भूमध्य रेखा जो है जीरो डिग्री, जीरो डिग्री, ये जीरो डिग्री, जीरो डिग्री के आसपास जो है वो साल भर सूर्य की किरणें सीधी पड़ती है। जीरो डिग्री के आसपास साल भर सूर्य की किरणें सीधी पड़ती है। इसका मतलब है कि साल भर यहाँ पर गर्मी का ही मौसम रहता है, यहाँ पर ठंड आती नहीं। ऐसे कैसे आप सबसे उत्तरी और दक्षिणी गोलार्धों को देखेंगे, सबसे उत्तरी बिंदु और सबसे दक्षिणी, यानी नब्बे डिग्री उत्तर और नब्बे डिग्री दक्षिण को देखेंगे तो साल भर यहाँ पर सिर्फ ठंड ही मिलेगी, यहाँ पर गर्मी आती नहीं, क्योंकि यहाँ पर सूर्य की किरणें साल भर सीधी पड़ती नहीं। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, आप देखें, अगर हम पृथ्वी की बात करें तो मान लेते हैं ये हमारा जीरो डिग्री अक्षांश है, जीरो डिग्री से दस डिग्री उत्तर में और दस डिग्री दक्षिण में। यहाँ क्योंकि साल भर सूर्य की किरणें एकदम सीधी पड़ती है, साल भर यहाँ पर गर्मी रहती है, इसलिए इसे हम क्या कहते हैं, उष्णकटिबंध कहते हैं। इसे हम क्या कहते हैं, उष्णकटिबंध कहते हैं। बात समझ रहे हैं? और क्योंकि यहाँ पर साल भर गर्मी रहती है, और मैंने अभी पीछे लिखा था गर्मी है तो प्रेशर कैसा होगा, लो प्रेशर। तो साल भर यहाँ पर क्या कैसा कैसा प्रेशर रहता है, लो प्रेशर। अब मैंने आपसे कहा कि हमारे पास ध्रुव है, हमारे पास है नब्बे डिग्री उत्तर और नब्बे डिग्री दक्षिण। देखो नब्बे डिग्री उत्तर से चलो तो पचहत्तर डिग्री उत्तरी अक्षांश, नब्बे डिग्री दक्षिण से चलो तो पचहत्तर डिग्री दक्षिणी अक्षांश। ये वो क्षेत्र है जहां पर साल भर सूर्य की किरणें तिरछी पड़ती है। तिरछी क्यों पड़ती है? एक्चुअली क्या है कि ये जैसे 90 डिग्री यहाँ होना चाहिए, यहाँ है नहीं है। बात समझ रहे हैं? ये ध्रुव जो है ना, ये थोड़े से झुके हुए हैं, यानी उत्तरी ध्रुव यहाँ है और दक्षिणी ध्रुव यहाँ है। बात समझ रहे हैं? ये पृथ्वी अपने अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है, तो मतलब जो ध्रुव होना चाहिए एकदम यहाँ पर, वो यहाँ नहीं होके यहाँ पर है, तो टेढ़ा हो गया है। इस वजह से सूर्य की किरणें कभी इस भाग पे सीधी पड़ ही नहीं पाती क्योंकि ये सूर्य के रास्ते में है ही नहीं। तो यहाँ पर क्योंकि साल भर सर्दी बनी रहती है इसलिए अपन इसको बोलते हैं शीत कटिबंध। और क्योंकि यहाँ सर्दी है, ठंड है, तो प्रेशर कैसा रहेगा? हमेशा हाई प्रेशर रहेगा। यहाँ भी मैं लिख देता हूँ, प्रेशर हमेशा कैसा रहेगा? हाई प्रेशर रहेगा। अब देखिए, अगर आप उत्तरी गोलार्ध में हैं तो उत्तरी गोलार्ध में आपके पास है यहाँ पर साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश, जिसे आप कर्क रेखा भी कहते हैं, और आपके पास यहाँ पर है साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश, जिसे मकर रेखा भी कहा जाता है। बात समझ रहे हैं? कर्क और मकर रेखा। इससे थोड़ा सा ऊपर चलेंगे तो आपको मिलेगा पैंतीस डिग्री उत्तरी अक्षांश और पैंतीस डिग्री दक्षिणी अक्षांश। देखिए ये दोनों जो प्रदेश हैं यहाँ पर और यहाँ पर, क्या होता है, उष्णकटिबंध में जो हवाएं हैं, पवनें हैं, वो गर्म हो जाती हैं। गर्म हवा हमेशा ऊपर की ओर उठती है, ऊपर की ओर जाती है तो ऊपर आ जाता है क्षोभ मंडल। अब क्षोभ मंडल की क्या खासियत है, क्षोभ मंडल में अगर आप हर एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर जाएंगे तो तापमान में एक डिग्री कमी आ जाएगी। मतलब आप क्षोभ मंडल में जैसे जैसे ऊपर जाएंगे तो ठंड बढ़ेगी। ऐसा ही होता है इस गर्म पवन के साथ, ये जैसे जैसे ऊपर जाती है वैसे वैसे ठंड बढ़ने लगती है। अब पवनें ठंडी होती है, ठंडी हवा भारी होती है और भारी हवा एकदम नीचे आके गिरेगी। इस क्षेत्र में तो वापस आ नहीं सकती दस से दस के बीच में, क्यों, यहाँ पे तो गर्मी है। तो ये ठंडी ठंडी पवनें जो ऊपर से क्षोभ मंडल से ठंडी होकर आई हैं वो सीधा यहाँ आके गिरती हैं। कहाँ? कर्क रेखा और पैंतीस डिग्री अक्षांश, मकर रेखा और पैंतीस डिग्री अक्षांश। क्योंकि ये हवाएं ठंडी हैं, ठंडी हवाएं हमेशा कैसा प्रेशर बनाती है? हाई प्रेशर बनाती है। और क्योंकि ये कटिबंध देखो उष्ण कटिबंध के बहुत पास में है, तो गर्मियों में यहाँ पर खूब गर्मी पड़ती है पर सर्दियों में यहाँ पर ठंड भी पड़ती है। उष्ण कटिबंध और उपोष्ण, इसको बोलते हैं अपन उपोष्ण कटिबंध, उपोष्ण, यानी कि इसमें गर्मियों में तो खूब गर्मी पड़ेगी पर सर्दियों का मौसम भी यहाँ पर आएगा, यानी ठंड भी होगी। उष्ण कटिबंध में क्या होता है, साल भर सिर्फ गर्मियां होती है, सर्दी का मौसम आता ही नहीं। ये फर्क है, बात समझ रहे? तो इस जगह को अपन क्या बोलते हैं, इसे अपन बोलते हैं उपोष्ण कटिबंध या हाई प्रेशर। अब देखो सेम घटना ये शीत कटिबंध की हवाओं के साथ होती। शीत कटिबंध है तो हवाएं कैसी होंगी, एकदम ठंडी बर्फीली हवाएं। पर क्या होता है जब ये बर्फीली हवाएं जो है ये नीचे की तरफ उतरती है, पचहत्तर डिग्री से नीचे आती है, तो इनमें गर्मी बढ़ने लगती है। जब इनमें गर्मी बढ़ने लगती है तो लगभग लगभग साढ़े छियासठ डिग्री से लेके पैंतालीस डिग्री, साढ़े छियासठ डिग्री से पैंतालीस, सेम बात यहाँ पर भी 45 डिग्री से साढ़े छियासठ डिग्री। इनके बीच में क्या होता है, यहाँ पर आके ये शीतोष्ण कटिबंध, शीत कटिबंध की हवाएं जो है ये गर्म हो जाती हैं, और गर्म हवा हमेशा कहाँ उठती है, ऊपर की तरफ उठती है। बात समझ रहे हैं? तो ये हवाएं यहाँ से गर्म होकर ऊपर उठ जाती है, और गर्म हवाएं हमेशा कैसा प्रेशर बनाती है, लो प्रेशर बनाती है। अब क्योंकि ये वाला स्थान शीत कटिबंध के बहुत पास में है तो यहाँ पे सर्दियों का ज्यादा जोर रहता है, परंतु गर्मियां भी आती है, इसलिए इसको अपन ने क्या नाम दे दिया, शीतोष्ण कटिबंध। शीत और शीतोष्ण में क्या फर्क है? शीत कटिबंध साल भर सर्दियां रहेंगी, गर्मी आएगी नहीं। शीतोष्ण कटिबंध में साल के अधिकांश समय सर्दी रहेगी, परंतु गर्मियों का मौसम भी देखने के लिए मिलेगा। बात समझ रहे हैं? इसको अपन ने बोल दिया शीतोष्ण कटिबंध। तो बेसिकली क्या होता है, अगर आपको किसी भी स्थान का अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार पता है तो आप एक अंदाजा लगा सकते हैं कि उस स्थान की जलवायु उष्ण होगी, शीतोष्ण होगी, उपोष्ण होगी या शीत होगी। जैसे मैं भारत की बात करता हूं, आप देखिए भारत, देखिए भारत जो है पहली बात तो उत्तरी गोलार्ध में स्थित है, ऑलमोस्ट उत्तरी गोलार्ध में। कर्क रेखा भारत के बिल्कुल बीचों बीच से गुजरती है, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश जो है बिल्कुल बीचों बीच से गुजरता है। तो अगर अपन भारत का एक नक्शा बनाए तो कुछ इस तरीके से बनेगा ये नक्शा। बात समझ रहे हैं? कर्क रेखा बिल्कुल बीचों बीच से गुजर रही है। तो आप अगर ध्यान से देखें तो अपन कहाँ पर स्थित है, उपोष्ण कटिबंध में स्थित है, है ना। और कुछ भाग जो है हमारा हमारा शुरू हो जाता है यहाँ से आठ डिग्री चार मिनट से शुरू हो जाता है, तो उष्ण कटिबंध में आता है। नीचे वाला भाग हमारा कैसा है, उष्ण कटिबंधीय जलवायु है, जबकि उत्तरी वाला भाग वो है वो कैसा है, उपोष्ण कटिबंधीय जलवायु। तो कहने का मतलब है किसी भी स्थान की जलवायु अगर आपको अक्षांश देशांतर पता है तो आप आराम से बता सकते हो कि वहां की जलवायु कैसी होगी। इसके अलावा देखिए पर्वतों की स्थिति, जैसा आप देखिए भारत के उत्तर में हिमालय पर्वतमाला स्थित है, तो हिमालय पर्वतमाला क्या करता है, सर्दियों के अंदर ऊपर से जो ठंडी ठंडी हवाएं आती है, बर्फीली हवाएं आती है, उनको रोक लेता है, भारत में घुसने नहीं देता। आप अगर भारत के नक्शे के अंदर आप देखें तो हमारे पास यहाँ पर पश्चिमी घाट है, पूर्वी घाट है। पश्चिमी घाट से टकरा कर मानसून बहुत ज़्यादा बारिशें करता है। तो पर्वतों की स्थिति डिसाइड करती है कि वहाँ पर किस प्रकार से बारिशें होंगी, क्योंकि पर्वत अगर बारिश के रास्ते में, मानसून के रास्ते में स्थित है तो वो मानसून को वहीं पर बरसने में सहायता करता है। इसके अलावा आप देखें तो समुद्र तट से ऊंचाई, देखिए जो स्थान समुद्र तट से जितना ऊंचा होगा वहां पर उतनी ही ज्यादा ठंड होगी। आप जैसे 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 आप यहाँ नीचे समुद्र तट पर हैं, आप जैसे जैसे पर्वतों में ऊपर की तरफ जाएंगे तो ठंड बढ़ती जाएगी। तो कोई स्थान जो पर्वतों के ऊपर है तो वहां पर नेचुरली ठंड होगी। इसके अलावा समुद्र से दूरी, समुद्र से दूरी। देखिए अगर आप समुद्र के किनारे रहते हैं तो आपको वहां पर ज़्यादा जिसको आप कहते हैं कि ह्यूमिडिटी देखने को मिलेगी, आपको वहां पर ज़्यादा, आपको वहां पर ह्यूमिडिटी को क्या बोलते हैं, आर्द्रता बोलते हैं, आर्द्रता देखने को मिलेगी, है ना। पर आप जैसे समुद्र तटों से दूर जाएंगे तो आपकी जलवायु में शुष्कता यानी ड्राइनेस वो बढ़ती जाएगी। बात समझ रहे? तो ये कुछ प्रमुख कारण हैं जो किसी स्थान की जलवायु को प्रभावित करते हैं। तो देखिए हम आगे चेक करते हैं कि भारत की जलवायु को कौन-कौन से कारक जो है वो प्रभावित करते हैं। एक एक करके मैं उन कारकों की चर्चा करूंगा। जैसे सबसे पहले तो आप देखें, अभी तक हमने जो पढ़ा, जलवायु क्या है? किसी स्थान पर लंबे समय के तापमान, वर्षा, वायुमंडलीय दाब, पवनों की दिशा व वेग का अध्ययन क्या कहलाता है? जलवायु कहलाता है। लंबे समय तक जलवायु कैसी है? स्थायी है। आप इसको ऐसे भी बोल सकते हैं, वार्षिक मौसमी दशाएं, ये भी बोल सकते हैं तो भी चलेगा। बात समझ रहे हैं? भारत में उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु पाई जाती है। मैंने आपसे कहा था ना, हमारा आधा भाग उष्ण में आधा उपोष्ण में जाता है, परंतु एक पूरे भारत में औसत रूप से बात करें तो हमारी जलवायु कैसी है? उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु है। देखो मानसून शब्द का अर्थ जो है, मानसून जो है ये अरबी शब्द के मौसम से लिया गया है, है ना, जिसका मतलब होता है पवनों की दिशा। मौसम शब्द जो है वो अरबी भाषा से आया है, जिसका अर्थ है पवनों की दिशा। इसी के आधार पर जो है ये मानसून शब्द की रचना हुई है। फिर देखिए आगे, मैंने आपसे कहा जलवायु को कई सारे कारक प्रभावित कर सकते हैं। भारत की जलवायु को कौन-कौन प्रभावित करता है? जैसे सबसे पहले हमारी अक्षांशीय और देशांतरीय स्थिति। अब क्योंकि हम उष्ण कटिबंध और उपोष्ण कटिबंध दोनों के बीच में पड़ते हैं, इसीलिए हमारी जलवायु कैसी है? उष्ण कटिबंधीय मानसूनी जलवायु है। फिर मैंने आपसे कहा समुद्र से दूरी। अब देखें तो भारत तीनों ओर से समुद्र से घिरा हुआ है, इस वजह से इस भारतीय प्रायद्वीप के ऊपर लगातार जो नमी वाली हवाएं वो आती रहती है, इसलिए भारत में कई भागों में अच्छी वर्षा भी होती है। पर्वतीय श्रेणी, उत्तरी पर्वतीय श्रेणी या हिमालय पर्वतमाला ऊपर से आने वाली ठंडी हवाओं को रोक लेता है। साथ ही साथ ये मानसूनी जो पवनें आती हैं इन्हें भारतीय प्रायद्वीप से बाहर नहीं जाने देता है। ठीक है, तो हिमालय पर्वतमाला हमारे लिए बहुत काम करता है। हमारी भू आकृति, हमारी भू आकृति का मतलब है कि जगह जगह पर हमारे पर्वत, पठार, मैदान, ये जो संरचनाएं हैं ये सभी हमारी जलवायु को प्रभावित करते हैं। जैसे कि आप राजस्थान में देखेंगे तो अरावली पर्वतमाला का विस्तार है। अरावली पर्वतमाला का विस्तार जो है वो अरब सागर से जो मानसून आता है उसके रास्ते में एक समानांतर श्रेणी के रूप में पैरेलल है। जैसे आप देखेंगे।
राजस्थान में अरावली पर्वतमाला का जो विस्तार है कुछ इस तरीके से यूं, तो अरब सागर से जो मानसून आता है वो सीधा निकल जाता है। इस वजह से राजस्थान का ये पश्चिमी भाग जो है ये सूखा रह जाता है, क्योंकि यहाँ पर बारिश हो नहीं पाती। तो <clears throat> अरावली पर्वतमाला की स्थिति के कारण राजस्थान के पश्चिम में एक थार मरुस्थल का निर्माण हो गया। तो यही कहना चाहता है ये कि भू आकृति जो है उस पर जैसी संरचनाएं हैं उनका भी बहुत प्रभाव पड़ता है हमारी जलवायु के ऊपर। फिर देखिए मानसूनी हवाएं, मानसूनी पवनें, वे पवनें जो अपने साथ नमी को लेके आती हैं। जैसे भारत के आप दक्षिण से देखें तो हिंद महासागर से मानसून उठकर आता है, नमी वाला मानसून उठकर आता है और भारत के हिस्सों में बहुत ही अच्छी वर्षा करता है। तो मानसूनी पवनें जो है उनके कारण भी हमारी जलवायु जो है वो आर्द्र हो जाती है, मानसूनी प्रकार की हो जाती है, यानी कि साल में एक ऐसा मौसम जरूर आएगा जब वर्षा होगी। जेट स्ट्रीम क्या है? देखिए जेट स्ट्रीम क्या होता है कि जो वायुमंडल है ना, वायुमंडल में आठ किलोमीटर से अट्ठारह किलोमीटर की ऊंचाई पर ये जेट पवनें चलती हैं। ये क्या होती है, बहुत तेजी से नीचे आती हैं, बहुत तेजी से ये निचले वायुमंडल में आती है, तेज गति से आती है, इसलिए इनको बोलते हैं जेट स्ट्रीम। बात समझ रहे हैं? वायुमंडल में आठ से अठारह किलोमीटर की ऊंचाई पर पवनों का प्रवाह बहुत तेज गति से होता है। ये बहुत तेज गति से नीचे की ओर उतरती है, तेज गति से आने के कारण इन्हें जेट स्ट्रीम कहा जाता है। अब ये जेट स्ट्रीम भी जो है ये पश्चिम दिशा से आ रही है तो पश्चिमी जेट स्ट्रीम, पूर्वी दिशा से आ रही है तो पूर्वी जेट स्ट्रीम। बात समझ रहे हैं? जेट स्ट्रीम का जो योगदान है वो मानसून की गति को तेज करने में है। मानसून इससे बहुत जल्दी खिंच के आ जाता है। जैसे पूर्वी जेट स्ट्रीम जो है वो भारतीय मानसून को जल्दी खींचने में सहायता करती है। तो जेट स्ट्रीम का भी जो है हमारे वायुमंडल, हमारी जो जलवायु है उसके ऊपर असर पड़ता है। उष्णकटिबंधीय चक्रवात या पश्चिमी विक्षोभ। पश्चिमी विक्षोभ जो है भूमध्य सागर पर बनने वाला एक निम्न वायुदाब का क्षेत्र है। भूमध्य सागर पर जब निम्न वायुदाब का क्षेत्र पड़ता है तो वहां से नमी वाली हवाएं आती हैं और ये नमी वाली हवाएं जो है हमारे भारत के उत्तर पश्चिमी इलाके जैसे राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, यहाँ पे सर्दियों में बारिश करती है, जिसे मावठ कहते हैं। अभी इनकी बात करेंगे अपन मावठ की। तो उष्णकटिबंधीय चक्रवात जो है या पश्चिमी विक्षोभ जो है ये सर्दियों में भारत में बारिश करवाता है। दक्षिणी दोलन, ये दक्षिणी दोलन क्या है बेसिकली? हिंद महासागर पर बनने वाला उच्च दबाव का क्षेत्र जिससे नमी वाली पवनें जो है भारत की तरफ आती है, भारतीय मैदानों की तरफ आती है, उसे दक्षिणी दोलन कहा जाता है। अभी मैं जब वर्षा ऋतु की आपसे बात करूंगा तब इस चीज को मैं और डिटेल में बता दूंगा। अल नीनो और ला नीनो क्या है? अल नीनो और ला नीनो समुद्री जल धाराएं, ये प्रशांत महासागर में चलती हैं, पेरू पेरू देश है उसके पास में।
अल नीनो भारतीय मानसून को कमजोर करता है, ला नीनो भारतीय मानसून को मजबूत करता है। इसके बारे में ज़्यादा जानकारी जो है आप भौतिक भूगोल वाले जो वीडियोज़ हैं उसमें जाना, और भौतिक भूगोल वाले में वायुदाब पेटिया और ताप कटिबंध नाम का एक टॉपिक होगा, उसको आप चेक करना। उसके अंदर अल नीनो, ला नीनो, ये दक्षिणी दोलन, पश्चिमी विक्षोभ मैंने और ज़्यादा डिटेल में समझाया हुआ है, तो वहाँ पे जाके आप इसको देखना। खास करके ये अल नीनो ला नीनो तो जो है आपको वहीं पे क्लियर हो जाएगा, ठीक है, जहाँ पर समुद्री जल धाराएं हैं। समुद्री जल धाराओं वाले टॉपिक में तो आपको ये अल नीनो ला नीनो मिल जाएगा, ठीक है। ताकि दक्षिणी दोलन वाला है, पश्चिमी विक्षोभ वाला मैं आपको वहाँ पर जहाँ पर हमारे आ, हमने वायुदाब पेटिया ताप कटिबंध की बात करी उसमें अच्छे से समझा दूंगा। पश्चिमी विक्षोभ अभी मैं आगे आपको इसी लेक्चर के अंदर एक बार और बता दूंगा। तो मेरे ख्याल से आपको ये बात समझ में आई होगी कि भारत की जलवायु को कौन कौन से कारक प्रभावित करते हैं। अब देखिए हमारी जो भारत की जलवायु है इसको अपन अध्ययन की दृष्टि से ऋतुओं के आधार पर बांट सकते हैं। भारतीय जलवायु का ऋतुओं के आधार पर अपन वर्गीकरण कर सकते हैं। बात समझ रहे? देखिए ऋतुओं के आधार पर जब अपन वर्गीकरण करेंगे तो अपन सबसे पहले शुरू करेंगे शीत ऋतु से। भारत के अंदर जो है चार प्रकार की ऋतुएं प्रचलित हैं, जिसमें सबसे पहली है शीत ऋतु। अपना जो दिसंबर से लेके फरवरी तक का जो महीना होता है वो कौन सी है? शीत ऋतु। फिर देखिए ग्रीष्म ऋतु, मार्च से लेके हमारा जून जुलाई तक का जो महीना है उसे अपन कहते हैं ग्रीष्म ऋतु। हमारा जो जून जुलाई के बाद भारत में बारिश आने का दौर शुरू होता है उसे अपन बोलते हैं दक्षिण पश्चिम मानसून या वर्षा ऋतु आप कह सकते हैं, जो कब से कब तक होती है? जो चलती है जून जुलाई से, जून जुलाई से ये चलती है सितंबर तक। जून जुलाई से कब तक चलती है? सितंबर तक। और फाइनली हम बात करेंगे उत्तर पूर्वी, उत्तर पूर्वी लौटता हुआ मानसून, लौटता हुआ मानसून, या फिर इसे कहते हैं शरद ऋतु, या फिर अपन इसको क्या बोलते हैं? शरद ऋतु। और ये ऋतु कब से कब तक होती है? ये ऋतु होती है हमारी अक्टूबर और नवंबर में।
बात समझ रहे? तो इन चारों ऋतुओं की अपन बारी बारी से चर्चा करेंगे। पहले शीत ऋतु, फिर ग्रीष्म ऋतु, दक्षिण पश्चिम मानसून और उत्तर पूर्व लौटता मानसून। तो वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा तो इसे मैं दो पार्ट में बनाऊंगा। पहला पार्ट अपना जलवायु का यहीं पर करते हैं। नेक्स्ट पार्ट में जैसे अपन क्लास शुरू करेंगे तो उसमें अपन शीत ऋतु से शुरू करेंगे, शीत ऋतु, वर्षा ऋतु और ये लौटता हुआ मानसून जो है, इन सबकी अपन चर्चा करेंगे। तो इस लेक्चर में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं भारत की ऋतुओं की बात करूंगा, उसे भी देखिए। पहले इसमें ये समझिए जलवायु की प्रभावित करने वाले कारण वगैरह सब देखिए, उसके बाद आप ऋतुओं की चर्चा कीजिए। ठीक है, तो ये लेक्चर मैं यहीं ख़त्म कर रहा हूँ। Thank you.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.